नमस्ते, Miracles of Urin Therapy इस सेरीज के अंदर हम बहुत सरी बाते रोज करते हैं, तो आज आननकुल में मेरे साथ मिस्स मनीशा साने जी है, जो विवेवाड़ी पुने से आई है, वजन ज्यादा था, ओवरिंसिस था, गुटनों में तकलीब थी, यह सारी समस्या लेकर यहां पर आए थे, तो वजन कितना था, और वो कितना कम हुआ, यह सुनना भी उनके भू से अच्छा लेगा, तो उनके बारे में तुमस्ता जानते हैं, कैसे रहा आपका 10 दिन का इस्विएंस, नमस्कार, मेरे लिए यह अननन्द बहुती आनन्द आई रहा, जैसे मैंने सुचा, व अच्छुली मुझे ओरी मैसिस था, इसकी वज़े से डॉक्तर ने सला दी थी, कि उनका ऑपरेशन करना जरूरी आपका, और ऑपरेशन के लिए आपका वेट भी जादा है, तो इसकी वज़े से रैट विल भी हाई रिस्क ऑपरेशन, तो उन्होंने मुझे बताया था, कि अच्छुली आपको बेट कम करना पड़ेगा, मगर एक्छुली बेट कम करने के लिए मेरे पास जो टाइम था, वो भी बहुत कम था, तो मैंने सुचा क्या को रोओ, जीम लगाओ या क्या को रोओ, इस उमर में इतना ज्यादा भागना, इतना रोज का इक्रसाइज, वो पर शुच्छ करने के बाद यहां उनको काम का उट्थ करने के बाद के बाद रोओ, यहां आने के बाद डापैंटर सर ने मुझे बोला, आपका जो वेट है, वेट आपका एकदम कम हो सकता है, उसकी चिंदा अफमत करो, आपका उप्रेशन दूपरेशन भी आपको बहुत surprising और वो जो बोलता है ना कि कस्तुरी मुरुग के नाभी में उसका गंदर रहता है तो उस प्रकार और उस गंदर की उसको पता नहीं उसको रहता है तो same thing कि डॉक्तर सर ने जब बोला कि यह शिवाम्बु का प्रयोका पहले शुरू करो शिवाम्बु के लिए आपको किसी दुकार में जाने की ज़लगे खुद आपके पास है तो शिवाम्बु की थेरपी से इतने जल्दी वेट लॉस हो सकता है यह पहले दिन तो मुझे surprising लगा और सर ने जब बोला कि आपको तेन दिन का उपवास रखना पड़ेगा तो मुझे लगा यह तो मेरे लिए शा मेरा 8 kg कम हो गया तो इसका पूरा क्रेडिट डॉक्तर सर और उनकी टीम को जाता है तो पहले मतलब वजन थी जिट में था और अभी वो 92 हो गया तो अच्छा रिजर्ट शायर मुझे किसी जिब में किसी किसी बी क्लिनिक में नहीं मिल सकता था शायर अभी मैं नेक्स उनक् तो मेरे जो सरजन है वो भी शायर मुझे पूचेंगे और मैं उनको बताने वालियों कि ये थेरपी आप सो आप कुल भी वहाँ जाके देखो ऐसा कोई कर सकता है इसका भी लोगों को विश्वास नहीं होता है अच्छिवी लोगों को जो पहली दिन बोलते हैं कि आपको व एक दिन और एक पल भी मुझे ऐसा नहीं लगा कि मुझे कुछ खाना है अच्छिली मेरे हद्बर मेरे साथ आये थे उनका तो उपवास नहीं था तो वो नीचे जाते थे खापे मगर उन्होंने मुझे जब भी बुचाती तो वो लग रहा है कि पुच भूच भूच लग तो यह उपवास करना शीवांभू की वज़े से मिराकल लगता है आसान हो जाता है और सटसंग में जब लेक्चस में सर बोलते है तो इसका और भी महत्व हमारे दिल में जादा उबरता है और बाकी भी सारा जो आपका प्रोग्राम है योगा ब्यास प्राणा या इसकी बहुत सारा इनर्जी मिल दिया है और मैंने मेरे बेटे को जब फोल किया तो उसने बोजे पूछा हुई तुम इतना उपास करें वागर इतनी एनर्जी में कैसे बात कर रही हो और मुझे मुझे खुद के लिए अचले लगता है कि जब एक दिन वो वमन वीरेचन वाली ज तुम आखता है कि लिए लोगों से लोगों को छोटा बच्चा बना देते हैं खुद बच्चा बनके उनके साथ सर भागे होते हैं तो वाल मिरेकर सभी लोगों के लिए हमारा एक अच्छा गुरुप बन गया और सर ने भी सभी को किसी अम्र का बैदबाव नहीं अजैंश अब आपके सब्सक्राइब करें तो शरीर के साथ मन के ऊपर कितना असर्थारगी थेरपी आपको लेगी येश्ट इस अब इसे अपर्टन मुझे लगा कि मुझे लगा कि में साथी का जो था और सिद्ध समाधियों पोनों में चित्त शुद्धी मन शुद्धी और आपके संगह से जह शुद्धी हुई है तो सिरिजर के शुद्धी जरूदी नहीं ο सन की सूचनी मन को toe मिलती है चाहिद मैंने वास्टू में कुछ है मंदिर में झाके जैसे हैं एक़फ्ल मन को शान्ती मिलती है वैसे अनद कुछ seminar के आकेrent यहां के वास्टू में यहां के सब लो तो वात्साव इतनी अच्छी तरह से चला रहे है कि शायद लोगों को बहुत में लोगों को दवा तो कभी में मिलती है तो क्या हम दो रहा कितने दिन के बाद कितने सादों के बाद आप खेल पाईगी कि वहत अच्छा वह प्रशन है अपका येस मेरे उम्रे से ज्यादा भी 2-3 लोग थें वह भी चायद हम आपकी तरह बच्ची बढ़े थें और इसा बुला ना कि वह वाड़ता मराथी मजे मन्ता तुबहे वाड़ता पड़ मन तरूड़ असे मना तरूड़ वाया और अपना निश्चित परिणाम करें सब्सक्राइब करते हैं आपको मिलने वाली एकदम हसत मुख वाली वह प्रसन न सुना लिए और आपके सारे टिमेंट्स जो एकदम प्यार से दुलार से सब हमको माद मसाज मादिशन और त्रिटमेंट्स वह सब चलता है तो वह पूरा टीम आपका वह होती आपके पिता जी क तरह आप सब सेवा भवी सेवा प्रती है तो यह जो है अभी 23 years you are completed for the center तो ऐसे ही बहुत दिनों तक बहुत योगों तो यह सिल्सिला जानी रहेगा तो अभी energy level कैसी है यह definitely इस एक सेंपेंस थे गुटनों में दर था कमर में दर था उसमें कितना relief है आपको ने गुटनों क यह मुझे किसी ने पूछा तो मैं बताने पाऊंगी ना मेरा दर कम हुआ है यह back pain भी कम हुआ है यह incubator और वह देने वाली जो डॉक्तर से वो भी तनी अच्छी है एक बढ़ी है तो 2023 की शुरुबात में ही आपने शेरी का detox किया है जाके फिर बाइक बार सोनोग्राफी कर यह जोड़ी नहीं पड़ेगी यह विश्वास आपके अंदर जगा यह जगा है तो शिवाबु के बारे में आखिर में क्या लगता है शिवाबु की जगा यहां अन्सर के पेशन है हार्ट वाले पेशन यहां मेरे सामने एक cancer second stage वाला पेशन था तो यहां आने के पहले उस उसको कुछ भी खाने के लिए नहीं चलता था अगर यहां आने के बार डॉक्टर के ट्रेट्मेंट के बाद शिवाबु थेरपी के बार उसने खाना शुरू किया और उस खाने का उसको कुछ भी असर नहीं हुआ मैंसरी वहां सो हैपी मुझे लगा सर आप यहां ले रहे से आपका बहुत यह संचे ऐसा ही रहेगा अब बहुत बहुत बड़े अमिर बनेंगे इस नहीं के का रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद है